Welcome to Study Watch. Gopal and the Hilsa Fish. Gopal और Hilsa Fish, ये कहानी एनसीईआरटी के Class 7 English Honeycomb के यूनिट थर्ड की है। बिफोर you read, आप पढ़ें इससे पहले, have you ever read a comic book? क्या आपने कभी कॉमिक बुक पढ़ी है? अ कॉमिक बुक कंटेन्स, एक कॉमिक बुक में होती है स्टोरीज, कहानियाँ, टोल्ड मेनली थ्रू पिक्चर्स, तस्वीरों द्वारा मुख्य रूप से बताई गई कहानियाँ एक कॉमिक बुक में होती हैं। मेनली का मतलब मुख्य रूप से, थ्रू पिक्चर्स तस्वीरों के द्वारा। यहाँ कंटेन्स का मतलब है हैव, होना, होल्ड, किसी चीज़ में होना। जैसे a comic book contains stories, एक कॉमिक बुक में कहानियाँ होती हैं। लेकिन टेन का मतलब एक और होता है जिसे बोलते हैं हम रिस्ट्रेन, ठीक है, रोकना, प्रतिरोध करना, किसी चीज़ को आगे बढ़ने से रोकना, उसको भी हम कह सकते हैं, उसको भी हम कहते हैं। लेकिन यहाँ पर इसकी मीनिंग होगी हैव की। A comic book contains stories, एक कॉमिक बुक में कहानियाँ होती हैं। चलिए कहानी में आगे बढ़ते हैं। It was the season for hilsa fish, ये Hilsa Fish का मौसम था, Hilsa Fish का सीजन था। Fisherman could think of nothing but hilsa fish, मछुआरे Hilsa Fish के सिवा और कुछ नहीं सोच सकते थे। यहाँ पर बट का मतलब है एक्सेप्ट, नथिंग बट इसके सिवा, और वो Hilsa Fish के बारे में और इसके सिवा वो कुछ नहीं सोच सकते थे, यानी सिर्फ वो Hilsa Fish के बारे में ही सोचते थे। Fish mongers sold nothing but hilsa fish, मछली बेचने वाले Hilsa Fish के सिवा और कुछ नहीं बेचते थे। यहाँ पर भी देखिए नथिंग बट है, बट का मतलब एक्सेप्ट है, वो Hilsa Fish के अलावा और कुछ नहीं बेचते थे। फिश मॉन्गर्स है यहाँ पर, फिश मॉन्गर्स का मतलब मछली बेचने वाले, और एक मॉन्गर्स से एक वर्ड और याद आया, एक होता है र्यूमर मॉन्गर्स, यानी अफवाह फैलाने वाले। चलिए आगे देखते हैं। कम बाय, आओ खरीदो। The price of hilsa is down today, आज हिल्सा की कीमत कम है, आज हिल्सा की कीमत गिरी है, आओ और खरीदो। देखिए ये यहाँ पर कहते हुए लग, नजर आ रहे हैं। तो जब ये चीज़ जो बनी हुई होती है, ये इसको हम स्पीच बबल कहते हैं। ये स्पीच बबल में लिखा हुआ है ये चीज़, ये इसका इनका इनकी आवाज़ को, इनकी सेंटेंस को इसमें लिखा गया है, इसे हम बोलते हैं स्पीच बबल। चलिए आगे देखते हैं। Householders could talk of nothing but hilsa fish, और घरेलू लोग भी, घर वाले लोग भी Hilsa Fish के सिवा और किसी पर बात नहीं करते थे। How much did you pay for that hilsa, उस हिल्सा के लिए तुमने कितना दिया, यानी कितने में इस हिल्सा को खरीदा। You won't believe it if I told you, मैं तुम्हें अगर बताऊं तो तुम यकीन नहीं करोगी। You wouldn't believe it, तुम इस पर विश्वास नहीं करोगी इफ़ I told you अगर मैं तुम्हें बताऊं तो। And in the palace too और महल में भी the courtiers could discuss nothing but hilsa fish दरबारी कोर्टियर्स का मतलब दरबारी दरबारी भी Hilsa Fish के सिवा और किसी चीज़ पर बात नहीं करते थे। Your majesty Maharaj you should have seen the huge hilsa I caught जो मैंने बड़ी हिल्सा पकड़ी, आपको उसे देखना चाहिए था। You should have seen का मतलब आपको देखना चाहिए था। The huge hilsa उस बड़ी हिल्सा को I caught जो मैंने पकड़ा था। It was ये स्टॉप it चुप रहो। स्टॉप it यहाँ पर है, वो बोल रहा था कोटियर वो दरबारी बोल रहा था तो राजा ने कहा स्टॉप it यानी चुप रहो। अब इसको बंद करो। Are you a courtier or a fisherman तुम एक कोटियर हो कि एक मछुआरे हो? तुम एक दरबारी हो या एक मछुआरे हो? राजा कहते हैं, देखिए जैसे स्पीच बबल में यहाँ पर राजा को बताया गया है, राजा के मुंह के सामने रखा गया है, यानी इसको राजा ने कहा। The courtiers fell silent with downcast eyes दरबारी चुप हो गए, अपनी नज़रें नीचे किए हुए। डाउनकास्ट आइज का मतलब अपनी नज़रें नीचे किए हुए। डाउनकास्ट को हम कह सकते हैं लुकिंग डाउनवर्ड्स नीचे देखते हुए। The king felt guilty राजा को भी अफसोस हुआ, राजा भी शर्मिंदा हुआ इस बात को बोल करके, अपने कोर्टियर्स अपने दरबारियों को डांट करके। यहाँ पर देखिए गिल्टी का मतलब अशेम्ड शर्मिंदा हुआ, या फिर हम कह सकते हैं सॉरी उसे अफसोस हुआ, उसे अपने अपराध बोध हुआ। I am sorry I lost my temper मुझे अफसोस है, मैंने अपना आपा खो दिया। It's the season for hilsa and no one ये हिल्सा का ही मौसम चल रहा है और कोई not even Gopal यहाँ तक कि Gopal भी नहीं can stop anyone from talking about hilsa fish यहाँ तक कि Gopal भी किसी को Hilsa Fish के बारे में बात करने से नहीं रोक सकता। Not even for five minutes यहाँ तक कि पाँच मिनट के लिए भी वो उन्हें नहीं रोक सकता। Oh I think I could your majesty मुझे लगता है महाराज कि मैं उन्हें रोक सकता हूँ। I could का मतलब क्या है यहाँ पर? I could मैं कर सकता हूँ। यहाँ पर जो बात कही गई थी रोकने वाली, तो यहाँ इसे I could से जोड़ करके उसका पूरा सेंटेंस बनेगा। I could your majesty हाँ महाराज मैं रोक सकता हूँ। Then let me see you buy a huge hilsa फिर मुझे एक बड़ी हिल्सा खरीद कर दिखाओ एंड और bring it to the palace और इसे महल तक लेकर के आओ without anyone asking you a word about it बिना तुमसे कोई इसके बारे में एक शब्द पूछे। तुम जाओ और मुझे एक हिल्सा खरीद करके लाओ और इस Hilsa Fish के बारे में, इस हिल्सा के बारे में कोई भी तुमसे एक शब्द भी ना बोले। I accept the challenge your majesty महाराज मैं आपकी चुनौती को स्वीकार करता हूँ। चैलेंज का मतलब चुनौती, your majesty Maharaj, I accept का मतलब मैं स्वीकार करता हूँ। अ फ्यू डेज लेटर कुछ दिनों बाद, why is your face half shaven तुम्हारे चेहरे की आधी दाढ़ी क्यों बनी हुई है, यानी तुम्हारे चेहरे पर आधी शेव क्यों हुई है। I am dressing up to buy a fish मैं एक मछली खरीदने के लिए तैयार हो रहा हूँ। What's the matter with you तुम्हें क्या हो गया है? Why are you smearing yourself with ash तुम अपने आप पर राख क्यों रगड़ रहे हो? क्यों मल रहे हो? स्मेयरिंग का मतलब होगा यहाँ पर रब हम कह सकते हैं, रगड़ना, मलना। I told you मैंने तुम्हें बताया ना I am dressing up to buy a hilsa fish मैं एक Hilsa Fish खरीदने की तैयारी कर रहा हूँ। मैं एक Hilsa Fish खरीदने के लिए तैयार हो रहा हूँ। Listen to me please कृपया मेरी बात सुनिए। You can't possibly go out in those disgraceful rags आप इस तरह इन शर्मनाक चिथड़ों में बाहर नहीं जा सकते। What are you up to आप क्या कर रहे हैं? What are you up to का मतलब what are you doing आप क्या कर रहे हैं? डिसग्रेसफुल को हम क्या कह सकते हैं? शेमफुल या लज्जाजनक, शर्मनाक। रैग्स का मतलब होता है चिथड़े। How many times must I tell you women ए महिला तो मुझे कितनी बार तुम्हें बताना पड़ेगा? I am out to buy a huge hilsa fish कि मैं एक बड़ी Hilsa Fish खरीदने जा रहा हूँ। It's happen to him इनका हो गया। He is gone mad वो पागल हो गए। It's happen to him को हम कह सकते हैं, जैसे हम लोग आपस में नॉर्मली बोलते हैं कि इनका हो गया, अब ये गए काम से। तो यहाँ पर है it's happen to him का मतलब वो गए काम से, अब इनका कुछ नहीं हो सकता। He is gone mad वो पागल हो गए। He has gone mad वो पागल हो गए हैं, अब उनका कुछ नहीं हो सकता। ये जो इस तरह से दिखाया गया है, ये ये छोटी छोटी सर्किल बनाते हुए, इसका मतलब है कि she is thinking ये सोचते हुए, ये ऐसा सोच रही हैं कि अब इनका कुछ नहीं हो सकता, ये पागल हो गए हैं। Gopal bought the hilsa fish Gopal ने Hilsa Fish खरीदी and started walking towards the palace और महल की तरफ चलना शुरू कर दिया। Mother look at that man माता उस आदमी को देखो। Isn't he comical क्या वो कॉमिकल नहीं है? क्या वो फनी नहीं है? कॉमिकल का मतलब यहाँ क्या है? फनी। क्या वो मजाकिया नज़र नहीं आ रहा है? He must be a mad man वो ज़रूर कोई पागल होगा। इन्होंने कहा कि वो ज़रूर एक पागल होगा। तो ये कहते हैं हश मतलब कीप साइलेंट, चुप रहो। I think he is a mystic मुझे लगता है कि ये एक संत है। मिस्टिक को हम क्या कह सकते हैं? संत। ठीक, मिस्टिक उसे कहते हैं जिसके पास नेचुरल कुछ ऐसी शक्तियां होती हैं जो भविष्य को, अतीत को सही से बता ले, उसी को मिस्टिक कहते हैं। तो हम उसको इस सेंस में संत कहेंगे। When Gopal reach the court, जब Gopal दरबार पहुंचा, what do you want, तुम क्या चाहते हो? इसने कहा तुम क्या चाहते हो? I want to see the king, मैं राजा से मिलना चाहता हूँ। यहाँ पर सी का मतलब क्या है? मीट, मिलना। You can't see the king, तुम राजा से नहीं मिल सकते। गेट अवे विथ you, चले जाओ यहाँ से। Gopal began to dance and sing loudly, Gopal जोर जोर से नाचने और गाने लगा। लाउडली का मतलब जोर जोर से। इनसाइड the palace, palace के अंदर, महल के अंदर। The man is crazy, आदमी पागल है। Throw him out at once, उसे तुरंत बाहर फेंक दो। ये सारी जो इस तरह से आ रही है, यानी ये महल में दूर लोग बात कर रहे हैं।
I want to see the king, let me in. मैं राजा से मिलना चाहता हूँ, मुझे अंदर आने दो। Bring that man to me at once. उस आदमी को तुरंत मेरे पास लाओ। यस your majesty, जैसी आपकी इच्छा महाराज। Gopal was brought before the king. Gopal को राजा के सामने लाया गया। बिफोर का मतलब यहाँ पर क्या है? इन फ्रंट ऑफ, सामने। It's Gopal, ये तो Gopal है। The man has lost his mind. इस आदमी ने अपना दिमाग खो दिया, यानी इस आदमी का दिमाग खराब हो गया, ये पागल हो गया। I think it's one of his crazy jokes. मुझको लगता है ये उसके एक फनी जोक्स में से, स्ट्रेंज जोक में से एक जोक है। ऑल राइट, ठीक Gopal, आउट विद it, अपने मन की बात कहो। आउट विद it का मतलब अब अपने मन की बात बोलो, तुम क्या कहना चाहते हो। Why are you dressed up in this ridiculous fashion? तुमने इस तरह से क्यों हास्यास्पद तरीके से कपड़े पहन रखे हैं, ड्रेस अप किया हुआ है। Your majesty, Maharaj, you seem to have forgotten something. लगता है आप कुछ भूल रहे हैं। फॉरगटन समथिंग, कुछ भूल रहा हूँ, कुछ भूला हुआ हूँ। Gopal कहता है कि लगता है महाराज आप कुछ भूल से रहे हैं। तो वो राजा कहते हैं मैं भूल सा रहा हूँ। स्ट्रेंजली इनफ, काफ़ी विचित्र रूप से, no one seem to be interested in hilsa fish today. किसी की भी रुचि आज Hilsa Fish में नहीं रही। From the market to the palace, बाजार से लेके महल तक, एंड इन द कोर्ट, और दरबार में भी। Not a single soul has spoken a word about hilsa. किसी एक आदमी ने भी हिल्सा के बारे में एक शब्द नहीं बोला। Not a single soul को हम कह सकते हैं not a single person. किसी ने भी Hilsa Fish के बारे में बात नहीं की। Only then did the king remember, तभी राजा को याद आया, the challenge he had thrown to Gopal, वो चुनौती जो राजा ने Gopal को दी थी। हा हा हा, वेल Gopal, अच्छा Gopal, कंग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत मुबारक हो। You have achieved the impossible once again. तुमने एक बार फिर एक असंभव को प्राप्त किया है। तो हमने देखा कि Hilsa Fish का मौसम था, सभी Hilsa Fish के बारे में बात कर रहे थे। तो राजा इससे परेशान होकर राजा ने कहा कि कोई भी ऐसा नहीं है जो किसी को Hilsa Fish के बारे में बात करने से रोक सके पाँच मिनट के लिए भी, यहाँ तक कि Gopal भी ऐसा नहीं कर सकता। तो Gopal ने इसको एज ए चैलेंज लिया और उसने अपने आप को एक रिडिकुलस फैशन में, एक रिडिकुलस और हास्यास्पद तरीके से गेटअप किया, तैयार हुआ और उसने Hilsa Fish खरीदी। बाजार में आते वक्त लोगों ने उसे पागल और कॉमिकल और मिस्टिक कहा। किसी ने भी वहाँ पर Hilsa Fish के बारे में बात नहीं की कि वो देखो वो आदमी Hilsa Fish ले जा रहा है, ऐसा किसी ने कुछ नहीं कहा। कोर्ट में आने के बाद राजा को Gopal ने याद दिलाया कि आपने एक चैलेंज दिया था मुझे, एक चुनौती दी थी और मैं इसीलिए इस तरह का रिडिकुलस फैशन में, रिडिकुलस कपड़े में और गेटअप में आया हूँ। राजा को याद आती है ये बात, राजा बहुत खुश होता है और Gopal को मुबारकबाद देता है और उसे कहता है कि तुमने एक बार फिर एक असंभव को प्राप्त किया है।
वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.